रेवाड़ी में एसीबी की टीम ने पुलिस महकमे में व्याप्त भ्रष्टाचार की पोल खोल दी है। यहाँ के सदर थाना क्षेत्र के एक गाँव में सट्टा खिलाने वाले व्यक्ति से सदर थाना पुलिस दबाव बनाकर मंथली मांग रही थी। एंटी करप्शन ब्यूरो गुरुग्राम की टीम ने सट्टा खिलाने वाले व्यक्ति की शिकायत पर दो माह की मंथली के रूप में पचास हजार रुपये लेने के आरोप में सदर थाना SHO व एक ASI को रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। दोनों आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। ACB की टीम पकड़े गए आरोपियों से पूछताछ कर रही है। वहीं ACB की टीम ने मीडिया के सामने कुछ भी बोलने से मना कर दिया और देर शाम तक कागजी कार्रवाई पूरी कर दोनों आरोपियों को अपने साथ गुरुग्राम ले गई। जानकारी के अनुसार गोकलगढ़ निवासी शिकायतकर्ता सुनील कुमार सट्टा खिलाने का काम करता है। बताया जा रहा है कि वह थाना सदर पुलिस को सट्टा खिलाने की एवज में हर माह पच्चीस रुपये मंथली के रूप में देता रहा है। दो माह से धंधा नहीं चलने के कारण वह पुलिस को मंथली नहीं दे सका। एसआई कमल दो माह की मंथली के रूप में एक मुश्त पचास हजार रुपये देने का सुनील पर दबाव बना रहा था। SHO के नाम पर मंथली मांगने की रिकॉर्डिंग करने के बाद सुनील ने उसे एसीबी गुरुग्राम को सौंप दिया। ACB की टीम ने रिश्वत के मामले में पुलिसकर्मियों को रंगे हाथ पकड़ने के लिए योजना बनाई। सुनील को पाउडर लगे नोट देकर कमल से संपर्क करने को कहा। कमल ने जैसे ही रिश्वत की राशि पकड़ी, ACB की टीम ने उसे दबोच लिया। वहीं मौजूद SHO सुनील दत्त को भी काबू किया गया। सट्टा खिलाना गैर कानूनी है, लेकिन पुलिस खुद सट्टा खिलाने वाले लोगों से पैसे लेकर यह काम करवा रही है। आए दिन पुलिस सट्टा खिलाने वाले लोगों को गिरफ्तार करती है। अनैतिक कार्य करने वाले से ही पैसे लेकर छूट देना पुलिस की कार्यशैली पर सवालिया निशान लगा रहा है। सट्टेबाजों से पैसों की वसूली ने पुलिस का असली चेहरा उजागर करते हुए ईमानदार पुलिसकर्मियों को भी शर्मसार करने का काम किया है। ACB की टीम मामले में जांच पड़ताल करते हुए पकड़े गए आरोपियों से पूछताछ कर रही है।
रखा था ज़्यादा भी मतलब कोई काम नहीं कर रहा था मैं। मतलब मांगना हर महीने मंथली और घना दुखी कर रखा था भ्रष्ट।
कितने पैसे की मांग थी कितने पैसे
पचास हज़ार रुपये और पर मंथ पच्चीस हज़ार रुपये।
कौन मांगते थे?
आईओ ने मांगा है पहले तो कमल कुमार और फिर एस एस साहब से मिला है उन्होंने मांगा।
फिर आपने शिकायत करी विजिलेंस में।
जी फिर शिकायत कर
फिर अभी
शिकायत कर दी अब कार्रवाई होगी आगे। देखेंगे बयान होकर।
गिरफ्तार कर लिया दोनों को।
हाँ जी गिरफ्तार कर दिया।
ठीक है।